हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं flexabenz plus टैबलेट्स के बारे में। flexabenz tablet के यूज़ के बारे में जानेंगे, ये किस लिए यूज़ होती है, क्या इसका सॉल्ट का कॉम्बिनेशन होता है, कॉम्पोजिशन क्या होता है इसमें सॉल्ट्स का, और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, और या किस चीज़ के लिए आपको ठीक करने के लिए यूज़ होती है, और इसको कौन सी कंपनी बनाती है। तो इस वीडियो में हमने flexabenz के बारे में संपूर्ण जानकारी देने की कोशिश की है। तो अगर आप flexabenz tablet के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो अब बात कर लेते हैं flexabenz plus tablet के हम साल्ट कंपोजिशन के बारे में या फिर साल्ट कॉम्बिनेशन के बारे में। तो इसमें जो साल्ट कॉम्बिनेशन होता है वो दो साल्ट का कॉम्बिनेशन होती है ये मेडिसिन। जो पहला साल्ट होता है वो साइक्लोबेंजाप्रीन होता है और जो दूसरी सॉल्ट होती है एसिक्लोफिनेक होता है। मतलब कि अगर flexabenz plus tablet आप लेते हैं तो इसमें अगर आप साल्ट का कॉम्बिनेशन या फिर कंपोजिशन देखेंगे तो साइक्लोबेंजाप्रीन एंड एसिक्लोफिनेक का होता है, जिसमें साइक्लोबेंजाप्रीन आपकी मसल रिलैक्सेंट होती है। मतलब कि अगर आपकी मसल्स में सूजन आ जाती है, पेन आ जाता है, स्वेलिंग आ जाती है, स्वेलिंग की वजह से सूजन आती है, तो ये साइक्लोबेंजाप्रीन उसकी स्वेलिंग को कम करेगा और मांसपेशियों की खिंचाव को कम करेगा ताकि आपकी मूवमेंट अच्छी हो पाए और जो आपको उसको अजीब सा लग रहा होता है जब सूजन की वजह से जो मूवमेंट नहीं हो पाती है तो उसको ठीक करता है ये। उसी के साथ साथ इसमें एसिक्लोफिनेक का कॉम्बिनेशन होता है जो कि आपका उससे मसल्स की सूजन से या मांसपेशियों में जो सूजन आ जाती है जहाँ भी एलर्जी या फिर किसी एलर्जी की वजह से अगर वो चीज़ें हो रही हैं तो उसको ठीक करता है और ये साथ साथ उसके दर्द को भी ठीक करता है। तो साइक्लोबेंजाप्रीन प्लस एसिक्लोफिनेक मिलके अगर आपका कहीं भी मांसपेशियों में खिंचाव होता है या फिर कहीं भी चोट लगने की वजह से या एलर्जिक रिएक्शन की वजह से आपकी सूजन आ जाती है और उसके साथ साथ दर्द होता है, मांसपेशियों में खिंचाव आता है या फिर ऐंठन होती है सूजन की वजह से, तो उसमें उस केस में आप इस दवाई को ले सकते हैं। इस ये दवाई बनाती है जो कंपनी है वो मैक्लियोड फार्मा है या फिर मैक्लियोड फार्मास्यूटिकल्स कंपनी जो है वो इस दवाई को बनाती है। और इसका साइड इफ़ेक्ट जो होता है वो nausea, diarrhoea, stomach pain, dryness in mouth and heart burn. कुछ पेशेंट को ये साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। अगर ये साइड इफ़ेक्ट्स अपने टाइम के हिसाब से, मतलब कि दवाई लेते हैं, अगर आपको साइड इफ़ेक्ट्स है तो नॉर्मल बात है, लेकिन अगर ये अपने से एक समय के बाद नहीं जाते हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। और ये दवा जो दवाई है मुख्य रूप पे pain due to muscle spasm, मतलब कि अगर आपकी मांसपेशियों में खिंचाव हो जाती है या फिर मांसपेशियों में ऐंठन होती है किसी भी एलर्जिक रिएक्शन की वजह से या भी किसी भी कारण से, तो आप इस दवाई को ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत हेल्पफुल रही होगी, इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त हुई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और दवाई से रिलेटेड कोई भी क्वेरी रहती है तो आप कमेंट सेक्शन में आके हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।